Nayan Ias में आप लोगों का स्वागत है। दिन प्रतिदिन करंट अफेयर की इंपॉर्टेंस बढ़ती जा रही है एग्जामों में, चाहे bpsc के एग्जाम हो, सचिवालय सहायक का कोई वनडे एग्जाम हो, चाहे upsc एग्जाम हो। तो आज हम बात करेंगे bpsc और सचिवालय सहायक के करंट अफेयर के लिए टॉपिक के बारे में। 10 टॉपिक मैं आपको देने वाला हूं जहां से प्रश्न अवश्य ही पूछे जाएंगे। तो पहला है हमारा बजट के ऊपर जो अभी पेश हुआ है उससे क्वेश्चन जरूर आएगा। तो बजट 2023 का जो है आया है उसके लिए। दूसरा रहेगा टॉपिक युद्ध अभ्यास से, जब भारत नेपाल का किसको क्या बोलते हैं, भारत और अमेरिका, भारत और चीन, इससे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तीसरा रहेगा मह-, महत्वपूर्ण सम्मेलन और समारोह जो होते हैं भारत सरकार के, वो जो है उसके बारे में क्वेश्चन रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय संस्थान और संगठन से क्वेश्चन रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फीफा वर्ल्ड कप 2022 का जो फुटबॉल हुआ था उसके, उससे रिलेटेड। टेनिस ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता जो होती है, चारों ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता सिंगल, डबल्स, मेंस, वोमेन्स, चारों का जो है आपको लिखना है। नोबेल पुरस्कार 2022 में कौन-कौन जो है किसको किसको प्राइज मिला है, इससे क्वेश्चन रहेगा। साइंस एवं टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन रहेगा। तो ये और नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री और राज्यपाल, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये थे करंट अफेयर के 10 टॉपिक जहाँ से क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। आप जो है इस 10 टॉपिक को नोट डाउन कर ले कॉपी पे और इसका क्वेश्चन का उत्तर आप निकालें। इससे प्रश्न आएंगे और आपको सॉल्व करना है, इसमें गलती नहीं करना है। इसी तरीके से हम 10 टॉपिक और लेके आने वाले हैं। आप फटाफट से नोट डाउन करके इनको लगा लें, याद कर लें, इससे प्रश्न अवश्य ही आएंगे। अगर लक्ष्य को हासिल करना है तो आप लक्ष्यों के पीछे भागना नहीं पड़ेगा, लक्ष्य के पीछे भागना नहीं है आपको, लक्ष्य प्रति काम करना है। लक्ष्य के प्रति काम करेंगे मतलब आप इन चीज़ों को कवर करते चलेंगे, आपका एग्जाम निकलेगा। बच्चे क्या करता है, लक्ष्य के पीछे भागते हैं, डेली जो है सोचते हैं निकल जाए निकल जाए, लेकिन प्रॉपर प्रिपरेशन नहीं करने के कारण उनका एग्जाम नहीं निकलता है। तो आपको एग्जाम निकालना है तो आपको जो है अपने सपनों को साकार करने के लिए आपको पर डे मेहनत करने की आवश्यकता है। तो आप इस तरीके से टॉपिक को कवर करेंगे तो आपका सिलेबस कंप्लीट होगा। जिसका सिलेबस कंप्लीट होता है उसका एग्जाम 100% निकलता है। जो लोग सिर्फ सोचते रहते हैं उनका एग्जाम नहीं निकलता है। आपको सिर्फ सोचना नहीं है, आपको एक्शन लेना है। जो लोग एक्शन टेकर होते हैं वही जीवन में आगे बढ़ते हैं। आपको भी अगर आगे बढ़ना है तो आपको डेली एक्शन लेना होगा, उन टॉपिक को पढ़ना पड़ेगा जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मैंने जीएस के टॉपिक दिए हैं, आज मैं करंट अफेयर के टॉपिक दे रहा हूं। इस तरीके से जीएस और करंट अफेयर के टॉपिक आपके ग्रुप में आते रहेंगे, आप उसको नोट डाउन करिए, डेली मेहनत करिए, आप एग्जाम में सफल होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। क्योंकि बहुत सारे टॉपिक मैंने जो पिछले एग्जाम में दिए थे वहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे, अब भी पूछे जाएंगे। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे ताकि अन्य लोगों को भी लाभ मिल सके। और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसा लगा, ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक भी करें ताकि हम और वीडियो और आपको बना करके दे सकें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।